गूड इविनिंग दोस्तों अप लोग कैसे हैं देखिए मेरा गर्डेन को थोड़ा सा बलकुनी से यह मेरा बलकुनी है नीचे में है लेकिन इस बलकुनी के सामने से हम इस अपको इस तरों रखे है अब देखिए फ्रेंड यहाँ पे शिंगोनियम का कटिंग जो हम लगाए थे अप लोग को दिखाया थे कितना अच्छा से छुटे-छुटे कोई भी पॉट पर हम लगाए यह नहीं कि कोई गमले में लगा हुआ है फ्रेंड ऐसा कोई भी पॉट पे हम लगा है देखिए एफ देखिए किस में लगा हुआ है इसी तरों कोई कोई चीज में इसको देखिए कैसे लगा के रखे हैं सारे इसी तरों लगा हुआ है फ्रेंड लेकिन बहुत सुन्दर से हो रहा है इसे आपका ग्रोथ किता अच्छा लग रहा है और देखिए यहां से ऐसे दूर में जो मरपंखी का प्लांट दीख रहा ना फ्रेंड उसी के बगल में वाइट वाइट गुलाब खिला हुआ है वहां साइड में बास बालकुन में बैठके हम वीडियो बना रहे हैं और थोड़ा सा लूक दिखा रहे हैं है यहां से जाने आने लगते हैं अमलुक जाते आते हैं और यहां पर सबको रख दिए हैं और यहां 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 कभी लोड़ बेतो दिखाते ही हैं कभी-कभी प्रेंड देखें दोस्तों यह फूल कितना दिन से खील रहा है पर हम इसका वीडियो ले ही नहीं पाते हैं सुसते हैं कभी खीचेंगे कभी वीडियो लेंगे इसका फोटो हम ले ही नहीं पाते हैं आज तो थोड़ा कम है दूसरा दिन दो उस डाली में भी खीलता है काल तो इतना ज़्यदा था लेकिन आज इस डाली में नहीं है लेकिन बहुत कुढी आया हुआ है और बहुत दिन से खील रहा फ्रेंड कभी बारिश होता है शाम को भार नहीं निकालते हैं और इसमें फूल एतना होता है हम देखील दिखा ही नहीं पाते हैं अ कितना अच्छा कलर है फ्रेंड अब बड़ा बड़ा भी है देखिए इसको हम लोग शंधिया फूल बोलते हैं फ्रेंड इसको आप लोग क्या बोलते हैं बताएंगे इस शाम की समय होता है ना इसलिए इसका नाम है शंधिया फूल बहुत पहले मेरे पास इसका तीन कलर था लेकिन अभी हम एक ही कलर मने मेरे पास है इसका बीज है ना फ्रेंड गोल गोल होता है एक बार अगर लाते है ना फिर इसको आर लाने का जुरूरत है नहीं होता है यह अपने ही बीज गिरेगा अपने से ही गिर के फिर होगा और इसका देखिए गमले में है फ्रेंड एक कहीं से हम लाए तो छोटा सा कहीं पर गिरा हुआ था एक तुपवधा था उसको लाए थे तो इतना अच्छा हुआ है इसमें लगा हुआ है देखिए और इसका एक डाली बंदर आयता होगा तो डाली तोड़ दिया था तो यह ऐसे यह डाली को हम यहां लगा दिया दिक टे फृइंड इसका होता हे की नहीं कटीं कटीं तो एसे लोगा बोलता है होता है हम दो को मालूम नहीं था लेकिन कटीं होता है कि हम देखेंगे और अभी शाम है फ्रेंट पता ने छे बज रहा कि कितना बज रहा है कि सारे पांच बज रहा पता ने अभी टाइम नहीं देखे लेकिन थोड़ा बहुत जो दीखता है देखे फ्रेंट कितना अच्छा लग रहा है देखे हई है ऐख चोट असा आरे हाँ देखें फ्रेंट मेरा मंड़ा विला एक पाउधा वाइट रंकफूल यहां जमीन जमीन नहीं नीचे में है वो गम ला में हम कटिंग के से तयार किये थे आप लोग को व कम ले में हम लगा है एक जमीन में लगा है पवदा तो बहुत सुन्द और बेल निकल लिया फूल मेरा आज पहले बार हम वीडियो किये नहीं तो इसका फूल ही नहीं पकड़ाता है यह देखे फ्रेंट इसको इंशुलेंस प्लान पोलते हैं इसका फूल इस तरो खिलता है बहुत सुन्दार इसका पत्ते भी लगता है प्रेंट एकदम घुमा होता है आरे देखे फ्रेंट इह मेरा कितना अच्छा प्लांट है लाल घडी और दिखाते है फ्रेंट अब देखे फ्रेंट यहां इस सब सुबह में खिलाता है डबल डबल करके आए देखिए सब मुर्जाने लगा काल फिर खिले गा लाल रंक वहां लाल बला है और यहां योलो कलर का है एका देखिए प्लांट इसका पत्ते को रहा सुगर क्रेश करें बैसेंट खाते हैं पीस करके खाते हैं कि कैसे खाते हैं। लेकिन बड़ सुन्दर लगता है दिखेत I अच्नमें अच्छ लगता है प्लांट देखिए और इसका फूल इसतर हो खिलता है और इसका प्लांट इतना सूंदर लगता है दिकन पत्ते इसका मुड़ाय मुड़ाय गुमा गुमा के होताcciones मेरा टिकोमा का प्लांट फ्रेंट टिकोमा में अभी देखी एकली ढ गया है अभी खिलने ही बला है हम बहुत दिन से इंतिजार कर रहे थे फ्रेंट एह देखिए कली आ रहा है इसमें फुल खिलने ही वला है बहुत बड़ा एक मने प्लांट के ट्री हो गया है देखें न फ्रेंट एक साल का पाधा है मतलब छोटा सल आये थे और हम कटिंग किये थे पिछले सल लेकिन देखें एक बल्टी में है यार मोल्टी में देखें नौ कितना बड़ा होगया है उधार की फ्रेंट उपार में चलागया कितना बार प्लान बहुत सारे क फूल खिलेगा फ्रेंट मेरा ही चोटा से वीडियो कैसा लगा बता है राइक शेर कर देगा और प्यारा से कमेंट कर दीजking प्रेंड, बाइ, अपना के आल रही एगा प्रेंड, आपना के आल रही एगा प्रेंड